जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट, जो कि यह हमारा आज का यह पहला प्रैक्टिस सेट है। और ये जो प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, यह प्रैक्टिस सेट STATIC GK का है। अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या बिहार टीचर का तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह प्रैक्टिस सेट बेहद इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आप लोग इसको डेली मैं एक प्रैक्टिस सेट अपलोड करूंगा यूट्यूब पर। Rojgar with Pramod YouTube channel है और इस चैनल पर मैं एक प्रैक्टिस सेट डेली अपलोड करता हूं। तो आप लोग क्या करिएगा, डेली अगर देखेंगे तो मैं विश्वास दिलाता हूं, आशा करता हूं कि आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन STATIC GK से अगर पूछे जाएंगे तो यहां से निश्चित रूप से आपको मिल जाएगा। तो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा और डेली मेरा जो प्रैक्टिस सेट आएगा उसको आप जरूर देखिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को प्रसिद्ध इरविन घोषणा में निम्न में से क्या शामिल था। आपको यह बताना है इसमें क्या शामिल था। तो शामिल था भारत के लिए एक अधिराज्य का दर्जा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, प्रश्न नंबर दो पर चलते हैं। और यहाँ पर प्रश्न नंबर दो आपके सामने है। तो प्रश्न नंबर दो में बोला गया है, निम्नलिखित में से किस स्थान से पुरातत्वविदों को पांच जंगली कुत्तों और बारह सिंहों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो यह प्राप्त हुए हैं बुर्ज होम, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर है इतनी बातें दोस्तों? चलिए ठीक है, आप कितने क्वेश्चन, आपको देखिए इसमें टोटल बीस प्रश्न होंगे और बीस प्रश्न में आपको यह बताना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आप बीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का जवाब दे पा रहे हैं। चलिए दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित दिल्ली के सुल्तानों में से किसने अपने जन्म को महान बताने के लिए स्वयं को प्राचीन नायक अफरासियाब का वंशज बताया है? वह दिल्ली का कौन सा सुल्तान था जो अपने को महान बना बताने के लिए अफरासियाज अफरासियाब का वंशज बताया है? तो वह था बलबन, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर चार पर चलते हैं। और चार नंबर प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है। प्रश्न नंबर चार में बोला गया है, मध्यकालीन सूफी परंपरा के संदर्भ में वली शब्द का क्या अर्थ है? वली जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है? ठीक है, किसके संदर्भ में बताना है? तो मध्यकालीन जो सूफी संत हुआ करते थे उनकी परंपरा के अंतर्गत में आपको बलि शब्द का क्या अर्थ है यह आपको बताना है। तो जल्दी से आप लोग कमेंट भी करते रहिए और अंतिम में जरूर बताइएगा कि आपको टोटल बीस क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन का जवाब दिए हैं, सही था। ठीक है, चलिए तो ये इसका उत्तर है दोस्तों, संत। बलि शब्द का क्या क्या अर्थ है? तो बलि शब्द का अर्थ होता था संत। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन, किसने digital nation nation solvi solving technology people problem नामक पुस्तक का सहलेखन किया? तो इसका सहलेखन करने वाले हैं एन चंद्रशेखरन, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है, तो यह इसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है प्रश्न नंबर छः पर चलते हैं। छठवां क्वेश्चन कह रहा है उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है जो वेग समय लेखाचित्र के वक्र के अंतर्गत स्वयं के और दो समय सूचकों के बीच सम्मिलित है, उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको कहते हैं विस्थापन, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, चलिए यहाँ से अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कौन सातवां नंबर प्रश्न दिया गया है कि इसमें आपको क्या बताना है, कौन सी भाषा हिंदी आर्य, जिसको इंडो आर्यन कहा जाता था, भाषा परिवार से संबंधित नहीं है? कौन सी भाषा है जो इंडो आर्यन यानी हिंदी आर्य, हिंद आर्य की भाषा परिवार से संबंधित नहीं था? चलिए, तो कौन सा भाषा इसका परिवार से संबंधित नहीं था? तो यह था मुंडा। मुंडा जो है ऑप्शन नंबर सी, यह संबंधित नहीं था, तो यही इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आठ नंबर प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र के मापदंडों के अनुसार एक शहर एक मेगा शहर के रूप में तब अर्हता प्राप्त करता है जब उसकी जनसंख्या कम से कम कितनी होती है? कम से कम जनसंख्या कितनी होनी चाहिए, यहाँ पर क्वेश्चन यह पूछा है। तो कम से कम जनसंख्या होनी चाहिए दस मिलियन। दस मिलियन अगर है तो वह वह जो मापदंड एक मेगा शहर के रूप में प्राप्त हो कर लेगा। ठीक है, उसका जो अर्हता होगा वह मेगा शहर के रूप में प्राप्त कर लेगा। उसकी जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो दस मिलियन होनी चाहिए। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर नौ, टेरिडोफाइट्स प्रजनन किस प्रकार करते हैं? टेरिडोफाइटा ये जो समूह होता है दोस्तों, इन समूह के जो जीव होते हैं वह किस प्रकार से प्रजनन करते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन यह पूछा गया है। तो टेरिडोफाइटा जो समूह होते हैं वह प्रजनन हमेशा करते हैं बीजाणुओं की सहायता से, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है मित्रों, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं और कह रहा है कौन सा एक प्राथमिक बल नहीं है, कौन सा एक प्राथमिक बल नहीं है जो समुद्र की धाराओं को प्रभावित करता है? एक बार फिर से समझिए, कौन सा एक प्राथमिक बल नहीं है जो समुद्र की धाराओं को प्रभावित करता है? तो कौन सा एक प्राथमिक बल नहीं है, बताइए कौन सा एक प्राथमिक बल नहीं है? तो यह पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र, यह प्राथमिक बल नहीं है, बस यही इसका उत्तर है। ठीक है मित्रों, चलिए ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर चलते ही ग्यारह पर। देखिए यह चैनल है Rojgar with Pramod, ठीक है, तो इसको आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कौन सा भारतीय संविधान का प्रावधान उससे संबंधित अनुच्छेद के साथ ही साथ सही तरीके से जोड़ा गया है? कौन सा भारतीय संविधान का प्रावधान उससे संबंधित अनुच्छेद के साथ सही तरीके से जोड़ा गया है? तो कौन सा भारत, कौन सा इसमें जोड़ा गया है बताइए। तो इसमें जोड़ा गया है जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता, जो कि अनुच्छेद किसमें है, 21 में। यही इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बस ये ग्यारह नंबर क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा, बी नंबर प्रश्न, बी नंबर ऑप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए पायरोल्यूसाइट किसका, किसका अयस्क है? पायरोल्यूसाइट किसका अयस्क है? पायरोल्यूसाइट किसका अयस्क है? तो पायरोल्यूसाइट जो है यह मैग्नीज का अयस्क होता है। मैग्नीज यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाता है। ठीक है, मैग्नीज का प्रतीक होता है एम एन। ठीक है, यह मैग्नीज का प्रतीक होता है, तो यह इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, पक्की ओटिट गिलिट, गिलिट शीर्षक की कविता संग्रह किसके द्वारा रचित है? किसके द्वारा रचित है यह बताना है। तो यह के शिव रेड्डी यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अब प्रश्न नंबर चार है यहाँ पर, किसे पिगोवियन कर के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? पिगोवियन कर के रूप में वर्गीकृत किसे किया जा सकता है? यहाँ पर क्वेश्चन यह दिया गया है। तो किसे? कार्बन कर यानी कार्बन कर यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, एचिसन कमीशन 1886 को किसमें सुधारों की सिफारिशें करने के लिए नियुक्त किया गया था? तो किसे नियुक्त किया गया था बताइए, किसे नियुक्त किया गया था दोस्तों? तो यह भारतीय नागरिक सेवाएं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न पर चलते हैं। प्राचीन भारतीय दर्शन के अनुसार पुरुषार्थ या जीवन के चार लक्ष्यों में निम्न में से क्या सम्मिलित नहीं है? बताइए कौन सा इसमें सम्मिलित नहीं है? तो यह सम्मिलित नहीं है इसमें यस, यस यानी ऑप्शन नंबर सी यह सम्मिलित नहीं है। चलिए आगे चलते हैं और यहाँ से सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। मनुष्यों में हिचकी सामान्यतः किसके नीचे की ओर स्थान परिवर्तन के कारण आती है? जो हिचकी कभी-कभी क्या होता है, मनुष्य को हिचकी आती है तो कहते हैं कोई याद कर रहा है। देखो बाबू, कोई याद नहीं करता है, वह आपको कोई समस्या होती है तब हिचकी आती है। तो बोला जाता है पानी पिएंगे तो सही हो जाएगा, पानी पिया जाता है, कोई याद नहीं करता है। ठीक है, तो बताइए किसको नीचे की स्थान परिवर्तन करने के कारण होता है हिचकी?
तो मध्यपट, इसका ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। मध्यपट नीचे की नीचे की ओर स्थान परिवर्तन के कारण होता है, हिचकी जाती है। ठीक है, चलिए अट्ठारह नंबर क्वेश्चन में कहा कहा गया है, भारत के किस राज्य में एक स्वदेशी समुदाय द्वारा कैलपोध का फसल उत्सव मनाया जाता है? चलिए बताइए, भारत के किस राज्य में एक स्वदेशी समुदाय के द्वारा कैलपोध का फसल उत्सव मनाया जाता है? किस समुदाय में, कौन सा राज्य है दोस्तों? तो यह राज्य है कर्नाटक, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर 19 पर चला जाता है और 19 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान से समझिएगा। प्रश्न नंबर 19 में बोला गया है, तूरी, बंगल और पावा किस राज्य के लोक वाद्य यंत्र हैं? यह वाद्य यंत्र होते हैं, वाद्य यंत्र जानते हैं किसे कहते हैं? जो बजाया जाता है, जैसे ढोलक हो गया, तबला हो गया, हारमोनियम हो गया, बांसुरी हो गया, ये सब बजाया जाता है। तो उन्हीं में से यह तूरी, बंगल और पावा है। तो यह बताना किस राज्य के लोक वाद्य यंत्र हैं। तो यह वाद्य यंत्र जो हैं यह गुजरात राज्य के हैं। ऑप्शन नंबर डी ही इसका उत्तर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन में कहा गया है, देखिए कौन सा स्थल भारत की विशालतम अंतरिक्ष आर्द्रभूमि नहीं है? कौन सा स्थल भारत की विशालतम विशालतम संरक्षित आर्द्रभूमि नहीं है? संरक्षित लिखा हुआ है, संरक्षित आर्द्रभूमि नहीं है यह बताना है। तो यह कौन है? भारत का सबसे विशालतम विशालतम क्या है इसमें? सुंदरवन। तो सुंदरवन इसका उत्तर सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हमने 20 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट किया है, 20 क्वेश्चन हम लोग टिक किए हैं। अब आप लोग बताइएगा कमेंट में कि आपको 20 में से कितने नंबर आपको मिले हैं, यानी आप कितने प्रश्नों के सही जवाब दिए हैं। ठीक है, आशा करता हूँ यह आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो आप लोग एक बार क्या करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हम डेली ऐसे ही प्रैक्टिस सेट अपलोड करते रहेंगे। और पुलिस की जो लोग, जो बच्चे पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, यह आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। और बिहार जो बिहार टीचर का जो वैकेंसी है, जो हाल ही में एग्जाम होने वाला है कुछ समय में, तो उनको लिए उनके लिए भी यह वीडियो बहुत बहुत कामगार साबित होगा। तो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर भी कर दीजिएगा। आगे फिर मिलते हैं, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।